अगर जीवन में आपको कुछ भी सीखना है न तो जब तक आपके अंदर एक्साइटमेंट होगा तभी तक आप सीख सकते हैं ठीक है न ऐसले पीएस वेलेस में काम करने के लिए कोई भी आदमी यहाँ पर काम कर सकता है जो यह सोचता है कि हम तो जॉब कर रहे हैं कि हम पर आसानी से काम कर सकता है ठीक है न इसके साथ साथ और कौन बेक्ती काम कर सकता है जो ब्यापार कर रहा है ठीक है न उसने अपने यहाँ दुकान खोल रखी है या और भी कोई काम कर रहा है सबजी का ठेला लगा रहा है या रिक्सा चला रहा है या और भी कोई दुकान कर रखी है ब्यापारी है वो भी इस काम को आसानी से इसके बाद में और कौन जो पैसे वाला है जो चाहता है कि अमीर है वो भी इस काम को कर सकता है और एक किसान है वो भी इस काम को आसानी से कर सकता है जरूरत है उसको इस बिजनिस को सीख करके करने की ठीक है न तो यहाँ पर ह हर तरीके का व्यक्ति चाहे वो किसान हो चाहे वो मजदूर हो चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो चाहे वो नोकरी कर रहा हो चाहे बेरोजगार हो हर तरीके का व्यक्ति यहां पर कामयाब हो सकता है काम करके ठीक है ना क्लियर हो रहा है गी नहीं नेटवर्क मार्केटिंग की खुबसूरती क्या है डारेक्ट सेलिंग बिजनिस यहाँ पर जो है न सबसे अच्छी चीज है कि आप फुल टाइम या पार्ट टाइम किसी भी टाइम आप इस बिजनिस को आसानी से कर सकते हैं जो लोग जॉब कर रहे हैं नौकरी कर रहे हैं वो छुटी होने के बाद में नौ से पाँच ड्यूटी होने के बाद में उनके पास में बहुत ऐसा टाइम बचता है जिस टाइम पर इस बिजनिस को आसानी से किया जा सकता है डिर्यट शेलिंग इंडस्टी ऐसी इंडस्टी है जहां पर हर तरीके का ब्यक्ति फिट हो जाता है ना किसी भी टाइम काम करके यहांसे सफल हो सकता है डिर्यक्त सेलिंग इंडस्टी जो है न यह business ही अलग है आप बाहर की दुनिया में जाएंगे ना तो बाहर की दुनिया में एक दूसरे को लोग गिराने में लगे हुए सही है गलत है competition लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है और ऐसे time में हम लोग बात कर रहे हैं network marketing और उसमें जवरजस्ट में company की बात कर रहे हैं S.L.P.S. Well-less Private Limited की जहाँ पर सफल होना कितना असान है कोई भी व्यक्ति है यहाँ पर अपने आपको सफलता कि उन सीडियों तक उचाईयों तक ले करके जा सकता है जो कभी उसने सपने में सोचा है क्यों क्योंकि जरूरत नहीं है यहाँ पर कि आप पड़े लिखे हैं या नहीं है या पंगूठा चाप है या क्या है गोरे काले नीले फिले से कोई दिक्कत नहीं है बस आपके अंदर एक जज़बा होना चाहिए कि नहीं सर जीवन में जो यह समस्या हैं जो एड़्जेस्टमेंट की सिंदगी हम जी रहे हैं अगर आप खह रहे हो कि तीन से पात साल मेहनत से इमानदारी से लगन से काम करके अगर इन सपनों को पूरा किया जा सकता है तो सर अगले तीन साल के लिए हम अपना हाथ आपके हाथ में देने को तयार हैं हलो क्या आप ये करने को तयार हैं अगर तयार हैं तो भाई साब फिर आगे आपको करना क्या है अब आगे समझें ठीक है ना S.L.P.S. वेल्लेस में हमने आपको बताया क्या करना है प्रोड़क्ट को इस्तिमाल करना है आज अपने आग कितने केटागिरी के प्रोड़क्ट है आपको पता है ठीक है नहीं पता S.L.P.S. वेल्लेस जितने भी प्रोड़क्ट अपन आज मार्केट में है उन सब को खुद मैनूफेक्चर करती है ठीक है आप देख रहे है केवल प्रजर्वेशन के लिए इस्तिमाल होता है जैसे ही आप उसका ढखन खोलते हैं वो जो उसकी मात्रा होती है वो खतम हो जाती है यह क्यों डाला जाता है कि अगर जो प्रोड़क्ट आपके पास में है वो खराब ना हो जाए आपने देखा होगा जितने भी प्रोड़क्ट है उसके लिखा रहता है कि ढखन खोलने के 30 दिन की अंदर इसको उप्योग कर ले सही है गलत है क्यों क्योंकि उसका ढखन जैसे ही खुला तो उसमें जो प्रजर्वेशन केमिकल था वो खतम हो गया एक महीने के अंदर आपको इसको इसको इसकोider करना है अपने जितने भी प्रोड़क्ट है उनमें कोई भी खेमिकल इस्तिमाल नहीं किया गया और सारे के सारे प्रोड़क्ट कंपनी खुद बनाती है ठीक है